अगर आपको पता चले कि आप
Netanagri के इस सत्र में हम बात करेंगे महंगाई की। इस पर बहुत सारी राजनीतिक और सामाजिक किस्म की बहसें लगातार हो ही रही हैं। dollar के मुकाबले रुपया कितना गिरा और इसे कितना गिरना चाहिए और इसके लिए कितने साल पुराने वीडियो उठाकर देखे जाने चाहिए, इस तरह की बातें होती हैं। GST के दामों में जो एक नया बदलाव आया है, GST का मैप जो बदला है, उसकी चर्चाएं होती हैं। GST के एक्रोनिम को अलग तरीकों से परिभाषित भी किया जाता है और बात होती है inflation कितना है। इन सब के बीच में सवाल ये भी है कि महंगाई जितनी बढ़ी है, क्या इस देश की कमाई इतनी बढ़ी है? और इस पर चर्चा करेंगे Netanagri के इस सत्र में। हमारे साथ होंगे Sharad Kohli जी, जो Economist हैं। स्वागत है शरद जी आपका। हमारे साथ होंगे Rahul Srivastava ji, India Today TV के नेशनल अफेयर्स एडिटर, और हमारे साथ होंगे Human Development Economist जो हमारे साथ जूम से जुड़े हुए हैं, Santosh Mehrotra जी।
नमस्कार, thank you.
संतोष जी नमस्ते, Netanagri में स्वागत है। और संतोष जी, आ, सबसे पहला सवाल मैं इस बातचीत का सिरा जो है सर आपसे ही खोलना चाहूँगा कि ये जो पूरी बहस है महंगाई की, क्या इस महंगाई की बहस को मतलब मैं अब ऐसे समझना चाह रहा हूं कि इसको कितना ब्रेकडाउन करके देखा जाए, क्योंकि हम एक बात करते हैं कि महंगाई है, कोई कोई कहता है कि Revdi Culture है, कोई अब उस पर तमाम किस्म की पॉलिटिक्स है। तो मुझे लगता है ना इस पूरे हल्ले में सर वो पूरी जो महीन बातें हैं वो कहीं ना कहीं मिस हो जा रही हैं। आप अगर इसको समझाना चाहें सर।
जी देखिए, रिटेल प्राइस inflation चल रहा है सात प्रतिशत से ऊपर और ये लगातार कम से कम डेढ़ दो साल से ऐसे ही चल रहा है। और आरबीआई ने ये साफ ढंग से कहा है कि दो और छः प्रतिशत के बीच में मुद्रास्फीति दर रहनी चाहिए। तो ये तो हुई सीपीआई की बात, जो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स है, मगर इससे ज़्यादा चिंताजनक बात ये है कि जो होलसेल प्राइस इंडेक्स है, जो थोक विक्रेता जो दाम दे रहे हैं, वो लगातार पिछले साल के शुरू से बारह प्रतिशत से ऊपर चल रहा है, जो जो हमारे देश के इतिहास में अप्रत्याशित है और इस समय पंद्रह प्रतिशत चल रहा है। तो ये स्थिति आप, अगर आप मुझसे ये पूछ रहे हैं कि ये उत्पन्न कैसे हुई, इसका एक बहुत बड़ा मूलभूत कारण ये है कि आ, करीब दो साल पहले तक मुद्रास्फीति दर काफी कम थी, मगर जो कोविड के दौरान स्टिमुलस आया, जो पंद्रह लाख करोड़ का हमको बताया जा रहा था, उसमें से आप ये पाएंगे कि अधिकतर, मैं आंकड़ों में भी समझा सकता हूं मगर मैं आंकड़ों में जा नहीं रहा अभी, अधिकतर उसमें क्रेडिट स्टिमुलस और लिक्विडिटी स्टिमुलस था। सरकार ने अपनी जेब से खर्च नहीं किया, यानी कि फिस्कल स्टिमुलस नहीं था, वो मॉनेटरी पॉलिसी स्टिमुलस था। और और विकासशील देशों के मुकाबले की तुलना में हमारा क्रेडिट स्टिमुलस और लिक्विडिटी स्टिमुलस आरबीआई जो प्रदान कर रहा था वो ढाई से तीन गुना था, और जो फिस्कल स्टिमुलस था और विकासशील देशों के मुकाबले वो केवल चालीस प्रतिशत था, यानी कि <clears throat> और विकासशील देशों का ढाई गुना हुआ करता हो, होता था, यानी कि सरकार के सरकार कंगाली के खगार पे खड़ी हुई थी और इसलिए उसने फिस्कल यानी कि एक्सपेंडिचर नहीं बढ़ाया उस तरीके से जो बढ़ाना चाहिए था, और टैक्सेस नहीं काटे, बल्कि टैक्सेस तो बढ़ा रही है। तो एक ये जो लिक्विडिटी, एक्सेस लिक्विडिटी हमारे देश, हमारे अर्थव्यवस्था में आई, एक बहुत बड़ा कारण ये। दूसरा बहुत बड़ा कारण जो चल रहा है वो ये है कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जाहिर है एक युद्ध चल रहा है जिसकी वजह से इकोनॉमिक सैंक्शंस हैं, जिसकी वजह से ऑयल प्राइसेस, अंतर्राष्ट्रीय ऑयल प्राइसेस बढ़े हैं। तो एक डायमेंशन है आयातित मुद्रास्फीति दर का, यानी कि इंपोर्टेड inflation का। मगर जब अब मैं आता हूं तीसरी बात पे, तीसरा कारण, जब हमें मालूम है कि हम 80 प्रतिशत तक तेल आयात करते हैं अपनी जरूरतों के के लिए, तो जाहिर है सरकार का की जिम्मेदारी बनती है कि वो जब आय घटी है, बेरोजगारी बढ़ी है और प्रति व्यक्ति खर्च कम होता रहा है, ऐसी स्थिति में टैक्सेस ना बढ़ाए। पेट्रोल और डीजल टैक्सेस जो ये सरकार बढ़ाती रही है और पिछले सात आठ साल में उसने जबरदस्त तौर से विंडफॉल गेन्स दिए हैं, और <clears throat> जिसकी वजह से मुद्रास्फीति दर बढ़ी है, बढ़ी रहेगी, और क्योंकि सरकार इन सेसेस और टैक्सेस को घटाने में अपने को असमर्थ पा रही है या घटाना नहीं चाहती। तो ये तीन बड़े बड़े कारण। जी।
हम्म कारण हो गए सर। मैं राहुल सर ये बताइए कि जो अभी संतोष जी ने कारण गिनाए हैं, क्या आ, सरकार के अंदर, इस पूरे पॉलिटिकल सेटअप के अंदर कई कई बार ये फार क्राइज उठती हैं कि टैक्स काटिए, पेट्रोल डीजल की बात आती तो सरकार ये कहती है, ये काफ़ी कन्वीनियंट तरीके से सरकार कहती है कि ये हमारे हाथ में नहीं है, जबकि सबको ही देखता है कि चुनावों के आसपास उनमें फ्लक्चुएशन बना हुआ है। सरकार की चिंताओं में, पूरी उस पूरी यूनिट की चिंताओं में ये महंगाई कितनी है सर? मतलब आरबीआई पे भी हम आएंगे, आरबीआई की चिंताओं पे बात करेंगे, लेकिन सरकार की चिंताओं में सारी बातचीत कहाँ टिक रही है?
देखिए, कहीं ना कहीं चिंता है, मगर मैं एक चीज देख रहा हूं कि एक, जैसे सर ने कहा कि एक ड्रेसिंग अप दिखती है और वो एक्यूट जो इश्यूज हैं उनका एड्रेसिंग हो रहा है, वो मुझे नहीं लग रहा। क्यों, क्योंकि जो सर ने बिल्कुल सही बात कही कि वो जो स्टिमुलस रहा वो कहने को पॉलिटिकली बड़ा लाउड था, लेकिन उस समय की जरूरत क्या मॉनेटरी ट्वीकिंग था या फिस्कल डायरेक्ट इंटरवेंशन था। अभी आप क्राइसिस देखिए कि उस समय से चली हुई चीज एग्रीवेट हो गई है। एक्चुअली कोविड के समय जो सप्लाई साइड डिसरप्शंस हुए, उसके बाद डिमांड डिमिनिश हुई और ज्यादा, और ये डिमांड डिमिनिशिंग जो है ये पहले से चल रही थी, ये कोविड के पहले का फिनोमेना है। सरकार तब भी आपको याद होगा कि दिवाली के पहले आ, जो आपका ट्रैवल अलाउंस मिलता था, उन्होंने कहा कि अगर घूम के आ जाओ तो हम पैसा दे देंगे, आप इतने का कूपन ले लीजिए तो हम रिइंबर्स कर देंगे।
रिम्बर्समेंट कर देंगे, हाँ।
ये सब चल रहा था पहले से, ये कोविड से पहले की घटनाएं हैं। उसके बाद अगर आप देखिए नहीं हुआ। आज स्थिति आप देखिए कि वॉर के कारण जो डिसरप्शंस हुए हैं सप्लाई साइड में, उसमें आप हम मोटा मोटा अनाज सोचते हैं, अनाज में हम फायदा उठा सकते हैं, लेकिन हमारी क्राइसिस है कि हमारी बारिश गड़बड़ हो रही है तो हम अनाज का एक्सपोर्ट भी एक लेवल के बाद रोक रहे हैं।
हम्म।
लेकिन हमारी प्रॉब्लम है फर्टिलाइजर और तमाम चीजें जो आती हैं उसमें डिसरप्शन आया। अब ये जो आ, मैं ये कहूंगा कि ये कंप्लीटली इंपोर्टेड inflation नहीं है, ये डोमेस्टिकली ग्रोन भी है, ये हम भी इसकी खेती कर रहे हैं। और उसमें हो क्या रहा है कि जैसे जैसे कीमतें बढ़ रही हैं, उन बढ़ती कीमतों के बीच में डिमांड और डिमिनिश हो रही है, और ये बहुत बड़ी रिस्क है इकोनॉमी के लिए कि whenever there are such inflationary trends and insecurity about various things, people tend to save more than spend more. वो खर्च कम करते हैं और बचाते ज्यादा हैं।
हाँ,
अब ये बचत अगर बढ़ गई तो आप सोचिए लिक्विडिटी सिचुएशन कहां पहुंच जाएगी। तो बैंकों में पैसा होगा लेकिन बाहर बाजार में डिमांड नहीं होगी, डिमांड नहीं होगी तो सब, जो सप्लाई हो रही है वो और लोग पीछे पुल बैक करेंगे, पुल बैक में एम्प्लॉयमेंट में और चोट पड़ेगी।
डिमांड और सप्लाई का गैप जो,
तो क्या ये एक विशियस सर्कल है, किसी को तोड़ना है। प्रॉब्लम यह है कि इस समय पे इन्वेस्टर नहीं है, सरकार के सिवा इस मार्केट में कोई भी इन्वेस्टर नहीं खड़ा है। उसके अलावा आई, मेरे ख्याल से इस बात पे इस देश में अब डिबेट होनी बहुत जरूरी हो गई है कि जो हम आ, अपना सरकार का आमदनी अठन्नी खर्चा रुपया का जो झंझट है, कि हम बहुत सारी चीजों को जनता को बताते हैं कि ये फ्री दे रहे हैं हम। साहब ये जो फ्री की राजनीति है ना, ये हमें आठ आने का फायदा देती है, आठ रुपए का नुकसान कर देती है।
हम्म।
ये जो एक तंत्र बन रहा है ना कि पॉलिटिकल, पॉलिटिकल इलेक्टोरल मैनेजमेंट के लिए जो कदम उठाए जाते हैं वो मैक्रो इकोनॉमिक या माइक्रो इकोनॉमिक दोनों के लिए नुकसानदेह हैं।
हम्म।
ये किसी भी एक देश की व्यवस्था को नुकसान देने वाली चीजें हैं। अब आप GST का झगड़ा देख लीजिए कि मैं
हम्म। और कितना बड़ा झगड़ा GST council का बताइए।
साहब मैं बता रहा हूं कि मैं अभी दो दिन पहले बैठा हुआ था, एक डिबेट का हिस्सा था जिसमें मारामारी नेताओं में इतनी हो गई कि मेरा नंबर ही नहीं आया, मगर उस, उस डिबेट के दौरान मैं कहूंगा कि मेरा जैसे आर्किमिडीज का यूरेका मोमेंट था ना, मुझे यूरेका मोमेंट मिला।
अच्छा। हम्म। हाँ।
वो क्या था कि मैंने GST का तब से फॉलो किया जब चिदम्बरम साहब ने उसकी घोषणा की थी, तो ये करीब सत्रह साल पुरानी बात है, और उस दौरान से लेके अभी तक मुझे ये नहीं समझ आ रहा था कि इसमें झगड़े बहुत हैं, लेकिन मूलभूत झगड़ा क्या है।
हम्म। अच्छा। हाँ। हम्म। हम्म।
तो मुझे मूलभूत झगड़ा उस दिन यूरेका मोमेंट में यह समझ आया कि GST समन्वय के जरिए और सौहार्द के जरिए देश में इनडायरेक्ट टैक्स का एक नया रिजीम उन लोगों से एक्सपेक्ट करती है जो आपस में बैठ के एक दूसरे की राजनीतिक नाक तोड़ना चाहते हैं।
हम्म।
ये इंपॉसिबल हो चुका है। ये, ये डिस्कॉर्ड उस लेवल पे आ गया है। अब मैंने हर मीटिंग फॉलो की है GST की, पहली से लेकर के अभी तक की।
हाँ। हाँ। हाँ।
चंडीगढ़ गया था मैं अभी साहब, उसके अंदर जाकर के, उसके अंदर हर आदमी को स्थिति पता है कि हमारे पास आज पैसा नहीं है साहब।
हम्म।
अभी तक सिर्फ पांच राज्य ऐसे हैं जो कि प्रोटेक्टेड रेवेन्यू लेवल्स जो थे दो हज़ार सत्रह में उससे ऊपर आए हैं।
हाँ, हाँ।
अ, अभी तक जितने भी बाकी राज्य हैं उनमें से पांच राज्य ऐसे हैं जिनकी हालत बहुत ही खराब है। जो टोटल डेफिसिट है आपका चौदह परसेंट का जो आपका, अ, इंक्रीमेंटल था कि आपको बढ़ेगा आप, आपका, उसमें आप देखिए उसमें विषमता यह है कि सत्ताईस पॉइंट नौ परसेंट का क्राइसिस है इस समय पे।
हम्म। हम्म।
आप राज्यों को पैसा पूरा नहीं मिल पा रहा है जितना प्रॉमिस था।
हम्म।
लोग नाराज हैं कि हमारा कॉम्पेंसेशन बंद हो गया।
हम्म।
अब साहब कॉम्पेंसेशन बंद हो गया, पार्लियामेंट का लॉ एक्ट है, ये कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट है, दो तिहाई ने पार्लियामेंट में उस पर ठप्पा लगाया और पचास प्रतिशत राज्यों से ज्यादा असेंबलीज में उस पर ठप्पा लगाया।
हम्म। हाँ। हाँ।
अब उसके बाद आप कहें साहब कि हमारे को कंपनसेशन मिलना बंद कर दिया केंद्र सरकार ने, यह गलत है। इस देश के हर एक पॉलिटिकल पार्टी को क्रेडिट, क्रेडिट लेना होगा या डिस्क्रेडिट लेना होगा कि साहब आपने ऐसा मिसकैलकुलेशन किया कैसे।
हम्म। सर GST council की मीटिंग में आप गए सर, कैसा सीन होता है अंदर? मीटिंग में क्या सीन होता है? जो हम लोग बार बार GST council की मीटिंग के बाद सुनते हैं कि यार इतना झगड़ा हुआ, जो गैर बीजेपी शासित राज्य हैं वो अलग अड़े हुए हैं, सीन कैसा होता है सर अंदर?
तो अब सीन अंदर यह होता है कि एजेंडा आइटम लिए जाते हैं। एक समय पे अरुण जेटली साहब जब थे, अरुण जेटली अटल बिहारी वाजपेयी पीरियड के एरा के आदमी थे और क्या है कि वो वो उनका डील करने का तरीका जो है दूसरा था।
हाँ। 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 हम्म।
क्या होता है, मैं एक बात ये कहना चाहूंगा कि राजनीति में, बोर्ड रूम में और पॉलिटिकल मीटिंग्स में जो फैसले होते हैं विपक्षियों और विरोधियों के साथ, वो ऐसे झगड़े होते हैं कि जिसमें आपका उनके साथ बाहर रिश्ता कैसा है मीटिंग के बाहर, वो तय करता है कि मीटिंग के अंदर क्या रवैया होगा।
हाँ।
तो अगर आपकी मीटिंग के बाहर उनसे दोस्ती है तो आप बहुत सारी चीजें मनवा लेंगे।
अच्छा।
डिस्कॉर्ड को निपटाने का तरीका होता है।
हम्म।
अभी मैं देख रहा हूं कि पिछले दो तीन सालों से, और मैं ये ये कहूंगा कि इसमें पॉलिटिकल जो सड़क की दुश्मनी है राजनीतिक, वो अब GST council के अंदर आ गई है।
हम्म। वो अंदर अंदर जाती है। अच्छा।
हर एक स्टेट जानता है साहब कि हमें पैसा और चाहिए, और सिर्फ इसलिए नहीं कि हमारे एक्सपेंडिचर जो लॉजिकल एक्सपेंडिचर, प्लान्ड एक्सपेंडिचर है, इलेक्टोरल एक्सपेंडिचर जिसे मैं कहूंगा अब हो गया है एक बहुत बड़ी कैटेगरी कि एक इलेक्टोरल एक्सपेंडिचर है जो सरकारें करना चाहती हैं दोबारा चुनाव जीतने के लिए, जो Freebie culture है, और उसके लिए पैसा चाहिए।
हम्म। हम्म।
वो कमिटमेंट इतना बड़ा हो गया है कि उसके लिए रेवेन्यू नहीं है।
हम्म। हम्म।
GST का इंप्लीमेंटेशन अभी तक जो रहा है वो राम अल्लाह भरोसे रहा है, क्योंकि उसका collection is nowhere close to what the levels were expected to.
हम्म।
अंदर मीटिंग में साहब पहले एक कमेटी बंद में लोग सहमति जताते हैं कि साहब टैक्स बढ़ा दीजिए, उसके बाद GST मीटिंग के अंदर आकर के सहमति देते हैं कि बढ़ा दीजिए, या छोटा मोटा स्वर कह देते हैं कि साहब I don't agree but क्या करूं।
अच्छा।
लेकिन साहब ऐसा है कि GST के कानून के अंदर एक बड़ा क्लियर लॉ है that as per the rules of the GST आप उसके अंदर बाय रेजिंग ऑफ हैंड्स एक वोट ले सकते हैं। इतिहास में आज तक बाहर आकर के हर मीटिंग के बाद झगड़ा हुआ है, लेकिन आप ये मुझे कि इतिहास में सिर्फ एक बार दिसंबर 2019 में केरल के जो वित्त मंत्री थे थॉमस आइसैक, मेरे ख्याल से नाम नहीं बोल रहा हूं, उन्होंने रेज किया इशू कि साहब मुझे वोट चाहिए लॉटरी के मामले पे, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट के लोग जो थे, कुछ मुख्यमंत्री थे, फाइनेंस मिनिस्टर थे, वो चाहते थे कि जो उनके यहाँ जो स्टेट लॉटरीज नहीं है उनका मुद्दा और केरल की लॉटरी का कॉन्फ्लिक्ट आ रहा था।
जी। हम्म। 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 हम्म।
वोट हुआ, हार गया, लेकिन केरल के फाइनेंस मिनिस्टर ने अपना विरोध ऑन पेपर ऑन रिकॉर्ड दर्ज किया। अगर आप आज बाहर GST को लेकर के इतना नाराज हैं कि छाछ और दूध पे बड़ी अच्छी किंवदंतियां बन रही हैं कि अब अमूल का छाछ ऐसा होगा, साहब ऐसा
जी। उस पर कहानी बड़ी मजेदार है कि सॉरी मैं आपको इंटरप्ट कर रहा हूं, लेकिन जो अलग अलग रेट है तो किसी ने कहा कि पनीर पे इतना है और मक्खन पे इतना है और मसालों पे इतना GST है, तीनों पे स्लैब अलग अलग है।
नहीं नहीं, हाँ बिल्कुल बिल्कुल
तो किसी ने लिखा था सोशल पे तो पनीर बटर मसाले का कितना GST लगेगा ये नहीं क्लियर है।
जी। अब देखिए उसमें भी क्या है कि ये जो सहमतियां हैं बड़ी अजीब होती हैं। ये हर एक आदमी को पता है कि वो क्यों लगा है।
हम्म।
उसके लिए जो कमेटी बनी थी जिसमें एनडीए और विपक्ष के लोग बराबर के थे, उनको पता था कि ये जो पुराना रूल है उसके जरिए लीकेज हो रही है टैक्स की। ये बात सबको पता है कि उसका मिसयूज हो रहा है 25 किलो का ऊपर करके।
उसके बावजूद उनको पता था कि इसको टैक्स लगना थोड़ा सा लगा देना बेहतर होगा क्योंकि स्ट्रीमलाइनिंग हो जाता है। लेकिन बाहर आके क्या बोला जा रहा है कि आम आदमी का दही दूध, ये साहब ये अंदर कहना चाहिए था, क्योंकि ये लेब
हम्म। तो ये अनुराग ठाकुर सही कह रहे हैं, मतलब जो उन्होंने रेज किया एक तरह से टेक्निकली।
साहब अगर किसी चीज का विरोध मुझे है किसी बिल का, ये सारे ये लेजिस्लेटर्स हैं, ये लोग इलेक्टेड लोग हैं, इनको पता है तरीका क्या है। अगर किसी का विरोध हो तो single person can raise a veto, division मांग सकता है। डिवीजन किसने मांगा मुझे बताइए? मुझे मालूम है किसी ने नहीं मांगा। मैं जानता हूं कि उस दिन मीटिंग खत्म होने से पहले कम से कम पांच विपक्ष विरोधी राज्यों के फाइनेंस मिनिस्टर मीटिंग छोड़ के चले गए थे। तो क्या है कि ये हर एक को पता है हमें पैसा चाहिए, तो क्या है कि मीठा मीठा गप गप और कड़वा कड़वा थू थू।
मैं शरद जी, जो इस समय इस बात हो रही है GST council की, और इस पर एक सवाल है मेरा। इसके पहले छोटा सा एक चंक है जो बार बार जनता के लाभ की बात हो रही है, महंगाई की बात हो रही है। जिस समय कोविड आया था तो उसमें हम लोगों ने कई देशों के एग्जाम्पल्स देखे थे, जहां पे हम लोगों को और स्पेंडिंग की तरफ बढ़ाने की बात कर रहे थे कि और खर्च करें, इस तरह की चीज़ें हम पुश कर रहे थे। वहीं पे हमारे सामने कई पश्चिमी देशों के उदाहरण थे जहां पे कैश इन हैंड की बात हो रही थी, किया जा रहा था, मतलब लोगों के हाथ में पैसे रखे जा रहे थे। मतलब हम कई कई बार प्रिकर्सर मानते हैं ना, अब जो मंदी है, अब जो महंगाई है, जो अब एकदम हाथ से बाहर जा रही है धीरे धीरे, ऐसा कहा जा रहा है, तो उसका प्रिकर्सर कोविड है। और कोविड के समय जो स्टिमुलस आया, स्टिमुलस के साथ साथ अगर ये तय किया जाता कि लोगों के हाथ में पैसा हो तो शायद लोग स्पेंड कर सकें, मार्केट में कैश फ्लो थोड़ा बढ़ा रहे। तो लेकिन हमने बिजनेसेस को रियायत दी, एमएसएमईज को रियायत दी, कैश इन हैंड हमारे यहाँ नहीं दिखा। इस तरह के एग्जाम्पल पुट किए गए कि कंपनियों को विदेशों में पैसा दिया गया कि हम आपको इतनी इतना पैसा देंगे लेकिन अपने कर्मचारियों को फायर मत कीजिए। तो क्या जो जो स्टार्ट है, जो किक स्टार्ट है, जहां से इस पूरी इस पूरी फुलझड़ी में आग लगती है, तो वो क्या किक स्टार्ट में ही हमसे प्लानिंग में थोड़ी गड़बड़ी हुई है या क्या हम मैनेज कर ले जाएंगे अभी भी? क्या लगता है सर आपको?
<clears throat> देखिए, अगर आप सरकार का नज़रिया देखें इस मामले में, जो आपने बात स्पेसिफिकली पूछी है, तो उनका कहना तो यह है कि हम तो बहुत देशों से अच्छे हैं, क्योंकि अमेरिका ने, हमें सबको पता है कि उन्होंने धड़ाधड़ dollar छापे और अमेरिका में जो आपको inflation दिखाई दे रहा है 9.1% अभी पीछे निकल के आया, उसका मेन रीज़न वो बता रहे हैं कि जो चौदह चौदह सौ dollar हर अमेरिकन के अकाउंट में डाले गए, पैसे डाले गए, और उस पैसे को बल्कि ऐसा भी बताया जाता है कि कुछ लोग तो ऐसे भी थे जो पहले कमाते ही नहीं थे, उनके भी अकाउंट में पैसे आए, उनको बल्कि पहले से ज़्यादा मंथली इनकम शुरू हो गई स्टिमुलस के लिए।
हम्म हम्म स्टिमुलस चेक, स्टिमुलस चेक कहा गया।
तो वो जो अमेरिका में inflation है वो काफी हद तक डिमांड ड्रिवन है। तो inflation हम सब जानते हैं दो तरीके का होता है, एक डिमांड से होता है जब आप बहुत पैसा थोड़े सामान को चेस कर रहा होता है, दूसरा होता है आपका सप्लाई डिसरप्टेड, जो कि ज्यादातर दुनिया में देखा जा रहा है, खासकर अगर हम विकासशील देशों में देखें, सप्लाई डिसरप्शन, खाने का सामान नहीं आ रहा है, एडिबल ऑयल्स हैं, फर्टिलाइजर्स का राहुल जी ने बात करी, जितने भी डिसरप्शंस आपको
हम्म। हम्म।
मेटल्स।
दिखाई दे रहे हैं, तो वो तो अमेरिका का जो inflation है वो डिमांड ड्रिवन है।
हम्म।
अब सरकार का यहां पर यह कहना था कि अगर हम पैसा देते लोगों की जेब में तो लोग खर्चते, और लोग खर्चते तो ये ठीक है कि उस टाइम कंजम्पशन की जरूरत थी, और कंजम्पशन अगर होती तो हमारी शायद इकोनॉमी उस समय और तेज ग्रो कर रही होती, वगैरह वगैरह, जो उन्होंने लॉजिक दिए।
हम्म। हम्म।
पर उनका कहना यह है कि अगर हम पैसा डालते तो लोग खर्चते, तो इस inflation में डिमांड का असर भी आपको दिखने लगता, क्योंकि फिर वही बहुत पैसा थोड़े सामान को चेस करने लगता, और फिर ये inflation आपको अब देखिए आरबीआई ने जो अभी रिपो रेट जो बढ़ाए हैं नब्बे बेसिस पॉइंट तक दो बार में बढ़ाए हैं, और आने वाली मीटिंग में और उम्मीद नजर आ रही है।
जी। और भी बढ़ाएंगे। हम्म।
तो आरबीआई के रेट बढ़ाने का नॉर्मली क्या होता है, आरबीआई के पास ये टूल होता है कि आप अगर रेट बढ़ाएंगे तो आप inflation को रेगुलेट करने की कोशिश करें, ग्रोथ को नजरअंदाज कर रहे हैं कुछ हद तक और inflation को बढ़ा रहे हैं। आपने देखा कि आरबीआई ने जो रेट बढ़ाए, हालांकि उनका असर दो से चार से छह महीने में दिखाई देता है, उतना इसने inflation को कंट्रोल करने में मदद अभी नहीं करता दिख रहा है। क्यों? क्योंकि यहां की जो inflation है वो ज्यादा सप्लाई डिसरप्टेड inflation है। तो इनका कहना यह था कि अगर हम पैसे डालते डायरेक्ट लोगों के, अव्वल तो पहले तो सिद्धार्थ एक देखने वाली बात यह है ना कि क्या हम अफोर्ड कर सकते हैं, मतलब हम क्या अमेरिका की तरह हम नोट छाप सकते थे, dollar छाप सकते थे?
हम्म।
इसका जवाब हां भी हो सकता है ना, कुछ हद तक कर सकते हैं, पर एक लिमिट के बाद 140 करोड़ की आबादी में अगर आप नोट छापेंगे और लोगों को बांटेंगे तो शायद वो कहीं हाइपर inflation की तरफ भी हम जा सकते थे। तो ये तो इसका लॉजिक था। अब जहां तक बात GST की, अभी हाल की महंगाई की जो बात आ रही है, जिसके पीछे सारा ये पार्लियामेंट में आपको हंगामा होता दिख रहा है, तो इसमें बिल्कुल ठीक कही राहुल जी ने कि आप ये जो दोहरा मापदंड है कि आप काउंसिल में, आपने काउंसिल की प्रोसीडिंग्स पूछी, आई मीन मैं राहुल जी के एक्सटेंट तक तो अंदर जाके नहीं बता सकता, पर ब्रॉडली मुझे आइडिया है कि वहां एजेंडा पेश होता है जैसा इन्होंने कहा, और उसको अनाउंस किया जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और जब ये ये जो खाने पीने का सामान है सिद्धार्थ, इसकी जब बात रखी गई तो इसमें साथ में ये बात रखी गई कि ये साहब देखिए 2000 करोड़ का टैक्स इवेजन हो रहा है, इसमें लोग जो है पैकेट में ब्रांड सादा पैकेट पैक कर देते हैं, उसमें व्हाइट लेबल लगा देते हैं इससे, और कॉम्पेंसेशन बंद होने के बाद जब सारे राज्यों को पता लग गया कि अब ये कॉम्पेंसेशन नहीं आएगा और रेवेन्यू का उन चंद स्रोतों में से एक स्रोत ये रह गया GST आपको, तो उनको लगा भैया अब तो कहीं से भी ये बढ़े सही, ये बढ़ जाए।
हम्म। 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 हम्म।
किसी ने भी इसका विरोध नहीं किया। ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स की जो रिकमेंडेशन थी जिसमें केरला, राजस्थान, वेस्ट बंगाल के रिप्रेजेंटेशन था,
हम्म।
हम्म।
उन्होंने इसको बाकायदा रिकमेंड किया। तो इसको एक टैक्स इवेजन के चेक करने के टूल की तरह प्रस्तुत किया गया, जिसमें इमीडिएटली उन्होंने सबने हाँ करी।
हम्म।
तो मुझे लग रहा है या तो जो वित्त मंत्री वहां बैठते हैं, माननीय वित्त मंत्री जो वहां बैठते हैं, या तो उनको डिस्कनेक्ट था कि उनका पार्टी की लाइन क्या होगी, पॉपुलिस्ट लाइन क्या होगी, पॉपुलिस्ट अप्रोच क्या होगी। अभी फिलहाल तो हम रेवेन्यू, फाइनेंस मिनिस्टर का तो लक्ष्य रहता है भाई रेवेन्यू बढ़ जाए, स्टेट में तनख्वाहें देने की नौबत आ रही है और फ्री बीस की बात जैसे करी गई, हमें उसके लिए पैसा चाहिए, तो कहीं से भी आए आए सही, तो उन्होंने उस पर हामी भरी।
हम्म।
बाहर आके जब पार्टी लाइन, पॉपुलिस्ट लाइन, प्रवक्ताओं की लाइन वगैरह वगैरह जो लोग उनके एनालिस्ट उनकी सुनी, तो वहां तो बिल्कुल फर्क था कि ये तो साहब आपने आम आदमी पे बोझ डाल दिया। और जहां तक बात सिद्धार्थ की जो रेवड़ियों की बात है, ये क्योंकि ये सीधा सीधा इससे संबंध रखती है, तो मुझे लगता है कि रेवड़ी रेवड़ी आप देखिए देते हैं, गुड़ की होती है, चीनी की होती है, रेवड़ी जब आप देते हैं तो आप किसी को एक तरह से गिफ्ट दे रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो रेवड़ी शब्द का जब प्रयोग किया, इसका मतलब एक बहुत पतली लक्ष्मण रेखा है जरूरत और कंफर्ट के बीच में, कि आप किसी के कष्ट का, गीता का सातवें अध्याय का सत्रहवां श्लोक है, आप इजाजत दे तो मैं उसका यहां पर कोट कर दूं, भगवान कृष्ण के मुंह से है।
हम्म। हम्म। जरूर सर, जरूर।
उन्होंने चार प्रकार के भक्त बताए हैं, उन चार में से उपदेश नहीं है, मैं चारों में नहीं जाता।
हम्म।
दो प्रकार के भक्त बताए, दो प्रकार के भक्त हैं, एक आर्थी एक अर्थार्थी। अब एक है जिसको कष्ट है, जो भगवान से जाके मांगता है साहब मुझे कष्ट है, मैं बीमार हूं, मेरा कोढ़ है, जो भी मुझे दिक्कत है मेरे को आप ठीक कर दीजिए।
हम्म।
दूसरा क्या करता है, वो कुछ मांगता है कि ये सब तो मेरे पास है, मेरे पास कार भी आ जाए, मेरे पास बंगला भी आ जाए, मेरे पास ये भी आ जाए। मुझे लग रहा है यही कहीं बीच में थिन लाइन है इन रेवड़ियों के बीच में कि आप किसको रेवड़ी मानते हैं, किसको जरूरत। अब आप आम आदमी पार्टी से पूछें तो वो कहेंगे साहब बिजली जरूरत है, आप वो कहेंगे कि महिलाओं का बस में फ्री ट्रैवल करना जरूरत है, महिलाओं को इसकी जरूरत है, सेफ्टी है वगैरह वगैरह।
हम्म।
तो मुझे लग रहा है कि एक नेशनल वेलफेयर काउंसिल होनी चाहिए जो इन रेवड़ियों का एनालिसिस करे कि क्या ये रेवड़ी है या कोई ये कोई जरूरी दवाई है। तो रेवड़ी और दवाई के बीच में मुझे लग रहा है कहीं फर्क समाप्त हो गया और एक लक्ष्मण रेखा बीच में है।
हाँ।
रेवड़ी भी, दवाई भी रेवड़ी की तरह लिपटी दिखती है और उनको रेवड़ी भी दवाई की तरह दिखाई देती है। मुझे लग रहा है यहीं कहीं आके गड़बड़ हो रही है। और प्रधानमंत्री जी ने अभी हाल में जिस शॉर्टकट राजनीति की बात करी, जिस रेवड़ी का जिक्र किया, तो उनका मतलब यह था कि भाई वोट लेने के लिए जो आप दे रहे हैं और जो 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 दे रहे हैं उनका यह कहना है साहब वोट लेने के लिए दे रहे हैं क्योंकि आपने आज तक नहीं दिया, ये लोगों की जरूरत थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो यहीं कहीं आके गड़बड़ हो रही है, इसी से रिलेटेड सारा। और अगर आप GST की तय में जाएंगे ना सिद्धार्थ, तो क्या है, रेवेन्यू की भूख है, राजस्व बढ़ाने की भूख है, यहीं से सब निकल के आता है।
हम्म। हम्म। हाँ।
तो मुझे लग रहा है जो उसकी जो राहुल जी ने बात करी, बहुत अच्छी बात करी कि अगर आप आपको जरूरत पैसे लोगों को रेवड़ी बांटने की है और आप उसके लिए लोगों पर भार डाल रहे हैं, तो मुझे लग रहा है वहां कहीं आप गलती कर रहे हैं। और दूसरी एक बात मैं और आप इजाजत दें तो कमेंट करना चाहूंगा यहां पर, ये जो ये जो सारा महंगाई का कॉन्सेप्ट है ये बहुत रिलेटिव है।
प्लीज। हम्म।
अगर मान लीजिए मुझे दूध दही पनीर आज मैं उस पर पांच सौ रुपए या तीन सौ रुपए रोज का खर्च करता हूं, अब मुझे वो सवा तीन सौ रुपए कॉस्ट करेगा, मैं उदाहरण के तौर पर ले रहा हूं।
हम्म।
तो मेरी अगर कोई और चीज सस्ती हो जाती है, मान लीजिए पेट्रोल डीजल और सस्ता हो जाता है और कोई भी चीज बाकी घर का जो राशन है वो शायद सस्ता हो जाता है, तो मैं मान लीजिए पच्चीस हजार रुपए महीना कमाता हूं, बीस हजार रुपए मैं महीने का खर्च करता हूं तो पांच हजार रुपए मुझे बचते हैं।
हम्म।
इस दूध, दही, पनीर, पल्सेस, आटा, दाल, जो भी चीजें हैं उनके बढ़ने की वजह से मुझे अगर हजार रुपए फालतू देने पड़ रहे हैं और बाकी कहीं से मेरे हजार रुपए बच रहे हैं, तो मुझे लग रहा है कि वो हिसाब फिर कहीं जाके बराबर हो जाता है। पर ये जो विडंबना है, एक मुझे और इसमें जो बात नजर आ रही है जो मैं भूल ना जाऊं बोलना, कि इसका टाइमिंग जो था, ये जो forty seventh GST council meeting में निर्णय लिए गए, शायद इसका टाइमिंग कहीं गड़बड़ हो गया, क्योंकि आप जब inflation आपकी एलिवेटेड है, सेवन परसेंट से ऊपर है, होलसेल प्राइस इंडेक्स पंद्रह से ऊपर है,
जरूर। हम्म। और जब आरबीआई कह चुका है कि inflation को आप ही थोड़ा रखना चाहते हैं, थोड़ा सा पुश रखना चाहते हैं आगे।
बिल्कुल बिल्कुल, तो मुझे लग रहा है कि एक कहावत होती है, जहां सत्यानाश वहां सवा सत्यानाश। अगर पांच साल से टैक्स इवेजन हो रही थी, मान लिया टैक्स इवेजन हो रही थी, हो भी रही थी, तो दो तीन मीटिंग, दो तीन महीने नहीं बात कर रहा मैं, दो तीन मीटिंग्स और इंतजार ये कर सकती थी, क्योंकि आप inflation को चार पांच परसेंट पे आने देते, आता, उम्मीद तो यही करी जा रही है कि आता, उस टाइम आप ऐसा कुछ निर्णय लेते। आपने इसको ऐसे टाइम पे निर्णय लिया है जिस समय inflation ऑलरेडी एलिवेटेड है और अट्ठा-, तेरह दिन बचे हैं जुलाई के, अठारह जुलाई से लागू हुआ, अगस्त के महीने में आपको इसका असली इंपैक्ट दिखेगा कि इसका सीपीआई पर एक्चुअल इंपैक्ट कितना आ रहा है, जब ये लोड पड़ेगा जाके, जब सारी
हम्म।
नहीं, एक्चुअली उसमें कंपल्जन ये था सरकार का
सप्लाई आ गई।
अच्छा।
कि एक जुलाई से आपका कॉम्पेंसेशन बंद हो रहा था। आप देखिए किस दिन फैसला हुआ है, 28 और 29 जून को।
जी।
हाँ।
क्या है कि थोड़ा सा कॉम्पेंसेशन पे जो नाराजगी होती बाहर राज्यों की बंद होने की, वो थोड़ी इससे शांत होती है। क्यों? क्योंकि इससे थोड़ी सी हड्डी आ गई थी मुंह में, थोड़ा मांस मिल गया, they got a bit of meat, और इस कारण से वो शांति रही कॉम्पेंसेशन पे।
बिल्कुल बिल्कुल।
लेकिन ये सिंबॉलिक है। देखिए क्या है कि GST council एक फेडरल स्ट्रक्चर है, ये यूनिक स्ट्रक्चर है जो इंसान के
हाँ।
जी
इतिहास में, जिसके लिए सुप्रीम कोर्ट कह चुका है कि एडवाइजरी है, क्योंकि उसका कोई कॉन्स्टिट्यूशनल वो वैलिडिटी नहीं है
जी
हम्म।
कि वो टैक्स, क्या इस देश में टैक्स कैसे बढ़ते हैं?
हम्म।
टैक्स बढ़ते हैं आपके बजट के जरिए, फाइनेंस बिल के जरिए से आप टैक्स चेंज करते हैं।
बजट के जरिए। हाँ।
ये एक बॉडी है जो कि चेंज करती है, जिसको, जिसके अंदर आने वाले लोग बदल सकते हैं। बड़ा यूनिक एक्सपेरिमेंट है जहां सौहार्द से काम हो तो अच्छा हो सकता है। तो उस एंटिटी को लेकर के यहां पे चूंकि फाइनेंस मिनिस्टर लीड करती हैं, तो जो वो विजिबल फेस है, और इस कारण से जो इनविजिबल फेसेस हैं उनके पास एक अपॉर्चुनिटी है कि अंदर जाकर के आप सहमति जता दो, बाहर आकर के सब कुछ पूरा
हम्म। हम्म।
एग्जैक्टली।
ब्लेम उनके ऊपर चिपका दो। मैं एक आर्ग्यूमेंट इस GST पे ये पूछना चाहता हूं कि जितनी खैरखाही की जनता के ऊपर महंगाई की मार है उसकी बात हो रही है।
जरूर।
सर ने बैठे हुए इतनी सारी किताबें खूबसूरत लग रही हैं उनके पीछे, कहा एक झटके में खत्म हो जाएंगी साहब, कि GST council ही फैसला ले सकती है कि ये सारे राज्य मिल जाएं सहमति से और कल पेट्रोल और डीजल को GST में शामिल कर लें, इस देश की सारी महंगाई पांच दिन के अंदर कम आ जाएगी।
हम्म। हम्म।
आप कास्केडिंग इंपैक्ट देख लीजिए।
और ये कितने पुरानी डिमांड है कि पेट्रोल हम्म।
तो नहीं, लेकिन क्यों नहीं करेंगे साहब? क्योंकि उसके अंदर आपको एक्साइज में इकतालीस परसेंट फाइनेंस कमीशन के तहत शेयर मिलता है, आपको इंक्रीमेंटल रेट पे, क्योंकि आप वैट लगाते हैं, इंक्रीमेंटल रेट पे हर इंक्रीज पे आपको पैसा मिलता है।
जी। हाँ।
साहब मुझे ये बताइए, इतने टाइम पे जब केंद्र सरकार तेल के दाम बढ़ाती रही, एक्साइज बढ़ाती रही, किस राज्य का मुख्यमंत्री सड़क पे अनशन के लिए उतर गया?
हम्म।
साहब उसने अपने बैठ करके अपनी टेबल पे नोट की गड्डियां गिनी है।
बिल्कुल बिल्कुल
तो किसी ने इतनी नाराजगी है। तो आज अगर चाहते हैं, मैं हर एक पॉलिटिकल पार्टी से कहता हूं कि आपके दिल के अंदर जो भावना है जनता के दर्द को देखते हुए, मिडिल क्लास गरीब को, GST council की अगस्त के दूसरे हफ्ते में, पहले हफ्ते में मीटिंग होने वाली है, उसमें बुलंद नारा उठाइए कि पूरे सारे फ्यूल्स को GST में ले आइए, अट्ठाईस परसेंट पे भी हम खुश हो जाएंगे।
हम्म।
बिल्कुल। और वहां से वॉकआउट कर सकते थे आप, अगर पार्लियामेंट से वॉकआउट कर सकते हैं।
हाँ। जी।
सो राहुल जी कहने की कोशिश कर रहे हैं कि कॉम्पनसेशन का कॉम्पनसेशन था, कॉम्पनसेशन हटने का कॉम्पनसेशन एक तरह से दिखाई दिया।
हम्म।
तो ये जो ये जो दोहरा, मुझे लग रहा है कि आज आपके जैसे कार्यक्रम से जो दोहरा दोहरे मापदंड है, डबल एज जो दिखाई देता है, वो कहीं मुझे लग रहा है लोगों को अगर जानकारी में आ गया तो लोग उसको फिर दूसरे तरीके से देखने लगेंगे।
मैं हाँ। हाँ। संतोष जी, यहाँ पे अब बात हो रही है Revdi Culture की। मतलब इस बात को एक, एक छोटा सा सिद्धांत है जिसको मुझे लगता है कि अंडरलाइन कर देना चाहिए कई कई बार जब हम फ्रीबीज की और इस तरह की चीज़ों की बात करते हैं। इस देश में कुछ भी फ्री नहीं है, मतलब वैक्सीन हो या कुछ भी हो, कुछ भी हो, वो फ्री नहीं है। वो आप दो रुपए के माचिस के डिब्बे से लेकर दो करोड़ की कार तक कुछ भी खरीदें, आपका इनडायरेक्ट टैक्स है या इनकम टैक्स है, वो सब हमारे टैक्स के पैसों से ही प्रोक्योर किया जा रहा है। बहरहाल इस Revdi Culture की जो बहस है और उसमें अब GST की जो बात आ रही है, वो ये सुन के लग रहा है कि सारी पार्टियां कंबल ओढ़ के घी पी रही थी, ये सुन के लग रहा है। और अब बाहर आके वो पूरी एक एक राजनीतिक रस्साकशी शुरू हो गई है, सबको आरोप लगाने हैं। राहुल गांधी भयानक एक्टिव हैं ट्विटर पे कि इस पे बहस नहीं हो रही है, ये हो रहा है, वो हो रहा है। अनुराग ठाकुर बोल रहे हैं कि सदन में बहस, जब काउंसिल में बहस करने की बारी आई तब इन्होंने क्यों नहीं कहा। गड़बड़ी कहां हो गई सर? क्या पार्टियां केवल पार्टीबाजी करने के लिए ही हैं कि कुछ कंसर्न्स उनके रियल हैं जो रेस कर रही हैं?
नहीं, कंसर्न्स रियल हैं। ऐसा नहीं है कि सिर्फ पार्टी बाजी और <laughs> वजह से ये गोलबंदी हो रही है। देखिए, एक चीज़ अभी तक जो आपके चर्चा में उभर के नहीं आई है, और वो ध्यान आपके श्रोताओं को ध्यान देने काबिल बात है जी, वो ये है कि <clears throat> GST council का निर्णय करने का जो तरीका है वो क्या है।
प्लीज सर।
GST council में ये मतलब पूरे कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट और अग्रीमेंट में लिखा हुआ है कि एक तिहाई <clears throat> wait केंद्र सरकार का है और दो तिहाई वेट राज्य सरकारों का मिला जुला करके है।
अच्छा, मतलब ये चर्चा अभी पिछले 15-20 मिनट में यही हुई कि राज्य सरकारें बाहर आकर के कुछ कहती हैं, अंदर अंदर मनी मन कुछ हो रही हैं, आप ये कह रहे थे। मगर आप विपक्षी राज्य सरकारों की दुर्दशा समझिए। कई कारण हैं, आर्थिक कारण पे मैं अभी एक मिनट में आता हूं, मगर पहले मैं क्योंकि GST council के डिसीजन मेकिंग प्रक्रिया पे एक टिप्पणी करना चाह रहा था कि उनको मालूम है कि एक तिहाई वेट <clears throat> केंद्र सरकार का है और इतने राज्य हैं जिनमें भाजपा की सरकार है, तो कुल मिलाकर के विपक्षी राज्यों की चलने नहीं वाली है, चलने वाली है सरकार की, भाजपा की सरकार होगी। तो इसलिए इसमें वो अगर बहुत ऑपोजिशन करते भी तो ये संभावना नहीं थी कि उनकी बात मानी जाती। तो इसलिए make the best of out of a bad situation, ये ये एक स्थिति विपक्षी राज, राज्यों की थी। इस <clears throat> इस संदर्भ में मैं एक एक बात और भी कहना चाहता हूं कि आम आदमी की, माफ करिएगा <clears throat> माफ माफ करिएगा, ये आम आदमी की की ओर से ये सोचिए कि बेरोजगारी कोविड से पहले चरम पे थी और उसके बाद और बढ़ गई है, और जिनके पास रोजगार है भी उनकी आमदनी कम हो गई है, ये सरकारी आंकड़े बता रहे हैं और सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन के आंकड़े ये भी बता रहे हैं कि प्रति व्यक्ति जो खर्च है, प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर, वो प्रति व्यक्ति 19-20 से भी अभी कम है।
कंसर्न तो यह भी है सर ना कि inflation के बरक्स आपकी कमाई नहीं बढ़ी लोगों की।
बिल्कुल हाँ। बढ़ी तो छोड़िए, कम हो गई।
कम हो गई।
अब ऐसी स्थिति में देखिए, <clears throat> अगर पहली चीज तो पेट्रोल डीजल का दाम जो बढ़ रहा है, जिस जो एक इनपुट है वो और चीजों में, इसलिए आपका रिटेल inflation कम नहीं होने की संभावना है। मैं आपको याद दिला दूं कि जो बात शुरू में मैंने कही कि थोक जो मुद्रास्फीति है, होलसेल प्राइस inflation जो है वो 15% चल रहा है। तो यानी कि जो उत्पादक है वो आज अपनी इनपुट के लिए, उसके लिए inflation उसका 15% चल रहा है। तो यानी कि जो आज रिटेल सीपीआई है, रिटेल मुद्रा स्फीति है, उसमें अभी और बढ़ोतरी आएगी, इसमें कमी नहीं आने वाली, क्योंकि वो आगे चल के जो उत्पादक है वो कुछ पास ऑन करेगा। अभी तो उतना पास ऑन नहीं कर रहा, सिर्फ आधा पास ऑन कर रहा है, तब रिटेल inflation आपका 7% है और होलसेल आपका 15 है, है? दूसरी बात, एक ऐतिहासिक संदर्भ में समझना इसके ये जरूरी है कि पिछले पांच सालों में जिस तरीके से हमारा टैक्स स्ट्रक्चर इवॉल्व किया है, उसमें हुआ यह है कि देश की विषमताएं और बढ़ गई। किस प्रकार?
एब्सोल्युटली।
2015 में वेल्थ टैक्स खत्म कर दिया गया।
जी।
2015 में जेटली साहब का नाम आया। जेटली साहब ने एक घोषणा करी थी कि हम अगले पांच साल में 2020 तक कॉर्पोरेट इनकम टैक्स एक एक प्रतिशत घटाएंगे हर साल और उसको 30 से 25 ले आएंगे। बहुत अच्छा निर्णय था, मैंने बहुत समर्थन भी किया था बजट बजट की स्पीच को।
हम्म।
मगर पांच साल गुजर गए, वो नहीं हुआ। जब सरकार बिल्कुल कंगाली के कगार पे खड़ी हुई थी 2019 में, तब सरकार ने 30 प्रतिशत से 25 प्रतिशत कर दिया। कितना नुकसान हुआ सरकार का? डेढ़ लाख करोड़ सालाना, सालाना कह रहा हूं। अब उसको पूरा कैसे करेगी सरकार? सिर्फ वही नहीं, अभी आ, आता हूं कैसे पूरा करेगी। फरवरी पहली तारीख को उसी उसी साल इलेक्शन से पहले सरकार ये निर्णय करती है कि पर्सनल इनकम टैक्स का जो स्टार्टिंग थ्रेशोल्ड है उसको बढ़ा दिया। जब वो बढ़ाया गया और दरें भी में परिवर्तन लाया गया, जो दरें कम हुई, पर्सनल इनकम टैक्स की बात अब कर रहा हूं मैं, वेल्थ टैक्स कर लिया, कॉर्पोरेट टैक्स कर लिया, पर्सनल पे आ रहा हूं।
जी।
उसमें क्या, उसका असर क्या हुआ जो उन्होंने थ्रेशोल्ड बढ़ाया? पचहत्तर प्रतिशत लोग जो टैक्स, पर्सनल इनकम टैक्स देते थे, वैसे ही बहुत कम लोग देते हैं, वो पर्सनल इनकम टैक्स से बाहर हो गए।
हम्म।
अब आप सोचिए कि रेवेन्यूज कम कर रही है सरकार और ऐसी स्थिति में कोविड आता है,
हम्म।
तो ऐसी स्थिति में सरकार ये पाती है कि मतलब जो डायरेक्ट टैक्स का शेयर हैगा, corporate, wealth, in personal income tax का जो शेयर है टोटल टैक्स रेवेन्यू में, वो कम हो रहा है और और इसके बनिस्बत इनडायरेक्ट टैक्सेस यानी GST, पेट्रोल, डीजल, तो अब पेट्रोल डीजल पे बढ़ा रही है क्योंकि उनको पूरा करना है किसी तरीके से।
हाँ।
अब पेट्रोल डीजल तो देखिए ये, ये तो इनपुट है ना, एक ये बहुत बड़ा कारण है कि होलसेल प्राइस इंडेक्स इतना बढ़ा हुआ है।
जी। हम्म।
तो ये गलतियां हुई हैं। और अब मैं आपके वो फ्रीबीज फ्रीबीज वाली बात पे आता हूं।
जी।
देखिए, ये शब्द बहुत ही बहुत गलत है, घिनौना शब्द है, बल्कि मैं अर्थशास्त्री कोई कभी नहीं इस्तेमाल करेगा।
कौन सा रेवड़ी?
जी, मैं बता मैं बताता हूं मैं क्यों इस्तेमाल कर रहा हूं ये, ये शब्द।
अच्छा।
मैं मैं भी बहुत आ, बात बात यह है कि Subsidy हर सरकार देती है। अब फूड Subsidy जो दी गई वो बहुत जरूरी फूड Subsidy थी। जब आपकी आमदनी कम हुई है तो फूड कैश तो दिया नहीं गया जैसे आप चर्चा कर रहे थे, देना चाहिए था वो, उसके लिए पैसा छापने की जरूरत नहीं होती है, उसमें भी आप बोरो करके कर सकते थे, मतलब ये जरूरी नहीं कि पैसा छापिए आप।
हम्म।
एनीवे, मैं मगर जो फूड Subsidy दी जा रही है वो बढ़ाई गई, वो बहुत अच्छा काम किया। और बढ़ा और बढ़ाती नहीं सरकार तो करती क्या, वो जो अनाज इकट्ठा होता चला जा रहा था, गल्ला जो इकट्ठा हो रहा था वो तो रखने की जगह नहीं है।
जी,
नब्बे नाइन्टी मिलियन टन्स का स्टॉक था, जबकि हमें ट्वेंटी मिलियन स्टॉक का स्टॉक चाहिए, उसके बाद फिर खरीफ का क्रॉप फिर से आने वाला था। एनीवे, तो वो दिया गया, बहुत अच्छी बात है अब आप कह, ये भी कह सकते हैं कि भाई हेल्थ एक्सपेंडिचर जो होता है स्वास्थ्य सेवाओं पे या एजुकेशन एक्सपेंडिचर, वो, वो भी एक फ्री भी है।
जी।
अरे भाई ये भी Subsidy है, मगर ये बहुत निहायत जरूरी Subsidy है। Subsidy अगर आप किसी को कहेंगे जो जो गैर जरूरी है, वो आप ये कह सकते हैं कि मतलब आ, आ, क्या जरूरी है कि आप आ, आ, दस हजार रुपए उसको उस, उसको दे रहे हैं या मुद्रा दे रहे हैं, मुद्रा का लोन दे रहे हैं। अरे मुद्रा का लोन पे एनपीएस देख रहे हैं आप, मतलब ये आप, आप हो ये रहा है कि ये जो स्वनिधि है दस हजार
वो जो बैड बैड बैंक की पूरी अवधारणा है, जो जिसके पूरे एनपीएस को सेटल करने के लिए लाया गया है, जो एक बड़ा चंक है सरकार के पास, सरकारी बैंकों के पास एनपीएस का।
जी
सर
जी जी, तो ये मैं मुद्रा को को Freebie कहूंगा, मैं ये स्वनिधि को को Freebie कहूंगा। स्वनिधि में तक में जो दस हजार रुपए स्ट्रीट वेंडर को दिया जा रहा है, बैंक बैंकों के पास वापस नहीं आ रहा है। ये आरटीआई की की, की जवाब है, अभी पार्लियामेंट में दिया गया है।
जी।
और मुद्रा में तो एनपीएस बढ़ते चले जा रहे हैं, वो Freebie जरूर है, मगर आप जो खाने के लिए दे रहे हैं। और आखिरी बात ये मैं कह करके खत्म करूंगा कि ये राहुल जी जो बात कह रहे थे बहुत सही कह रहे थे कि कॉम्पेंसेशन पांच साल के लिए ऐसे समय में खत्म हो रहा हो रहा था। पहली जो पांच साल के बाद जो कॉम्पेंसेशन GST के, आ, की, की ए, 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 लाने की एवज में दिया जाना था राज्यों को, वो पहली जुलाई को खत्म हो रहा था। इससे लाजमी है कि राज्य नाराज थे, क्योंकि जो कोविड के, के पर जो खर्च आया उसका अधिकतर भार राज्यों को देना पड़ा, क्योंकि health expenditure of total expenditure on health is borne by the states.
हम्म।
और उनके पास GST होने के बाद जो पेट्रोल डीजल और अल्कोहल लिकर के अलावा और कोई जरिया रह नहीं गया, तो वो इन दोनों का GST में आने की अभी कोई संभावना नहीं है। राज्य सरकारें बिल्कुल भी इसकी इजाजत नहीं देने वाली, क्योंकि यही दो तो संभावनाएं रह गई उनके पास, तो वो बचा, इसको बचा करके रखेंगी।
हम्म।
तो जी आप, जी आप,
सिद्धांत, मुझमें सर ने बात जो कही मैं बिल्कुल एग्री करता हूं, लेकिन मैं, हम जब फ्रीबीज की बात करते हैं, हम इकोनॉमिक रवायतों की बात करते हैं।
जी। हाँ।
फ्रीबीज में फ्री बिजली इज अ बैड हैबिट।
जी
क्या है कि फ्री बिजली जो बांटी जा रही है पंजाब की, आज अगर इकोनॉमी की हालत देखेंगे आप, वो
हम्म।
जी जी
जिस कगार पे है, वो फ्री बिजली किसको दे रही है नहीं देख रही है, वो
हम्म।
बिल्कुल सही,
फ्री बिजली एक टेम्पलेट बना के दे रही है।
जी जी
लोगों को मिक्सी बांटना चुनाव में, देश के राज्य के नागरिक को मिक्सी बांटना, यानी ठीक है मिक्सी इज ए नेसेसिटी, मगर राज्य सरकारें मिक्सी बांटती है।
हम्म।
ये जो Freebie का कल्चर है, ये Freebie culture जो है राज्यों के लिए एक बड़ा बर्डन बन चुका है अब।
आपने कोई बार नहीं सेट किया कि इसके नीचे के लोगों को मिलेगा।
और क्या है कि अभी आप कोल की क्राइसिस जब आई थी, राज्य सरकारों के पास पैसा नहीं है कि कोल खरीदे।
हाँ।
देखिए इस पूरी लड़ाई में एक प्रॉब्लम राज्यों की है। एक फेडरल स्ट्रक्चर के अंदर GST के नए स्ट्रक्चर में और नए इकोनॉमिक रिजीम में हुआ क्या है कि राज्य जो है वो केंद्र की तरफ हाथ उठाए दिखने लगे हैं।
हम्म।
वो थोड़ा सा एक फेडरल स्ट्रक्चर में रेस्पेक्ट के लिए अच्छा नहीं है। देखिए क्या है कि बहुत सारी चीजें जो होती है ना देश में, उनके झगड़े के बीच में हमारे देश में कई बार पॉलिटिकल पार्टी से लोग नाराज हो जाते हैं कि दुबे जी कहते हैं कि इनके इनके राज में हमको सम्मान नहीं मिला।
हम्म।
वैसे ही आज की तारीख में राज्य सरकारों को लग रहा है कि हमें सम्मान नहीं मिल रहा। GST के बाद आने के बाद जो पैसा आता है वो केंद्र के पास आया, तो जो पैसा हमें मिलता है वो बाद में मिलेगा।
हम्म।
We have to demand the money. States अपना वैट लेती थी, वो अपना पैसा अपने पे खर्च कर गलत सही करती थी, लेकिन वो एक जो आ, फरियादी वाला मामला आ गया कि आप हमारा पैसा दीजिए माई बाप, वो थोड़ा जो है ना ये कल्चर जो है ये टोन बदलनी पड़ेगी, बदलनी पड़ेगी।
हम्म हम्म। साख साख पर भी बट्टा है।
दूसरा, ये Freebie बदलना ही पड़ेगा साहब। क्या है कि Sri Lanka is a standing example, although इस देश के अंदर किसी राज्य को बोरोइंग के लिए केंद्र सरकार की लिमिट्स रहती हैं तो वो स्थिति आना मुश्किल है, लेकिन ये जो बोरोइंग है, मैं इसको भी कह रहा हूं,
हम्म। हम्म। स्टेट बोरोइंग लेकिन खराब स्थिति में है हमारे यहाँ राज्यों की।
बहुत बुरी हालत है साहब।
हाँ।
तेलंगाना जैसा राज्य है, हैदराबाद बहुत सुंदर शहर है, रेवेन्यू सरप्लस स्टेट था, लेकिन आप आप जाकर के देखिए तीन लाख करोड़ से ऊपर से उसका इस टाइम पे डेट है। परेशानी ये हो रही है कि हम लोगों के लिए कि हम कह रहे हैं कि राज्य सरकारों के ऊपर बर्डन हुआ, एक लाख साठ हजार करोड़ का 1.6 लाख करोड़ बोरोइंग हुई है जो कि इस केंद्र ने दी है। साहब उसका नतीजा देखिए, उसका नतीजा यह है कि कॉम्पेंसेशन सेस जो लगता है वो 2026 तक बढ़ गया, वो खत्म होना था साहब।
हम्म। जी।
तो कॉम्पेंसेशन सेस लगेगा, यानी गाड़ी पे जो आप एक्स्ट्रा टैक्स ले रहे हैं वो लगा रहेगा, गाड़ी की कीमतें बढ़ी रहेंगी, पेट्रोल की कीमतें बढ़ी रहेंगी, गाड़ी की सेल डाउन होगी, गाड़ी की सेल डाउन होगी, फोर्ड जैसी कंपनी बंद होकर चली जाएगी।
हम्म।
जी।
ये ये मल्टीपल कैस्केडिंग इंपैक्ट्स हैं इकोनॉमी में। ये फाइन ट्यूकिंग करनी पड़ेगी साहब, क्योंकि अगर नहीं की तो हम अपने आसपास जो एक इकोनॉमिक कोलैप्स देख रहे हैं, Nepal is in a terrible state, Pakistan is going around with a begging bowl, Sri Lanka has collapsed. ये लेसन्स हैं हमारे लिए, सरकारों के लिए। तो इसके अंदर GST is the best example कि कैसे मिल करके इलाज करें।
हम्म।
लेकिन वही GST जो मिल करके इलाज करने की जगह थी, अस्पताल था, वो इस समय पे बीमारी का सबसे बड़ी जड़ हो गया है।
और इसमें अब जब एक प्रॉब्लम में एक लेयर और जोड़ दें हम लोग, dollar और रुपए वाली, तो शायद चीज़ें और थोड़ी जटिल हो जाती हैं। मतलब यूएस के बारे में बात हो रही है कि वहाँ की स्थिति भी अच्छी है नहीं, लेकिन यूएस अब अपने बाहर विदेशों से अपना पैसा वापस मंगा के रख रहा है अपने यहाँ, इस तरह की खबरें आ रही हैं।
14 बिलियन डॉलर्स फ्लाइट हुआ है यहां से।
हाँ, 14 मिलियन डॉलर्स। तो इंडिया के फॉरेक्स रिजर्व से पैसा निकल गया है, रुपया जो है, dollar जो है अस्सी रुपए के आसपास हमारी करेंसी के आसपास खड़ा है। शरद जी, चीज़ें तो और गड़बड़ होंगी क्या? मतलब क्या लग रहा है अभी?
बिल्कुल, इस dollar के खेल में सिद्धार्थ एक बड़ा इंटरेस्टिंग फैक्ट है कि महंगाई बढ़ने की वजह से dollar बढ़ा और dollar बढ़ने की वजह से महंगाई बढ़ी। ये एक, एक बड़ा यूनिक केस, क्योंकि जब dollar बढ़ा और महंगाई बढ़ी तो उसकी वजह से पैसा जाना शुरू हुआ। जैसा कि बात हुई, चौदह बिलियन dollar यहाँ स्टॉक मार्केट से निकल गया, हमारा इंपोर्ट का बिल बढ़ गया, हमारा इंपोर्ट ट्रेड डेफिसिट बढ़ गया।
जी।
और जब dollar बढ़ा उसकी वजह से, तो dollar बढ़ने से यहाँ हमारी महंगाई बढ़ गई, क्योंकि हमारा जो फर्टिलाइजर आता है, क्रूड ऑयल आता है, एडिबल ऑयल आते हैं, और भी इलेक्ट्रॉनिक का सामान आता है, वगैरह वगैरह, जितना भी सामान आता है, ट्रेड डेफिसिट हमारा बढ़ गया। चाइना की हम बात करते थे कोविड में कि चाइना का बहिष्कार करो, ये चाइनीज वायरस है, इसने गलवान वैली में ये किया, और ironically it happened the other way round.
हम्म।
हमारा चाइना से जो इंपोर्ट होता था वो पिछले दो साल अगर आप देखें तो हमारा और ज्यादा बढ़ गया।
हम्म।
अब हालात ये है, लोग ये पूछते हैं, बहुत सवाल ये पूछते हैं, बड़ा इंटरेस्टिंग, कि यार अमेरिका की इकोनॉमी में 9.1% inflation है, उसकी बोरोइंग बहुत ज्यादा है, तो ये कैसे हो रहा है कि dollar बढ़ा जा रहा है और, और हमारी करेंसी कमजोर हुई जा रही है, ये ये खेल कैसे हो रहा है? तो देखिए, dollar एक इंटरनेशनल करेंसी, हमें ये समझना होगा, और मुझे लग रहा है कि Lallantop के जितने भी व्यूअर्स हैं वो इस बात को समझना चाहेंगे कि dollar इंटरनेशनल 90% जो फॉरेक्स ट्रेडिंग होती है वो dollar में होती है।
जी।
80% से ज्यादा दुनिया का ट्रेड dollar में किया जाता है।
हम्म।
उसके अलावा आप फॉरेन डेट है जो देशों की, फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स हैं, 40 से 60% आप ये सब dollar में रखा जाता है। तो इस वजह से dollar की डिमांड हमेशा बनी रहती है। तभी चाइना को ये इस बात से रोज था, वो चाह रहा था कि हमारा यूएन इंटरनेशनल करेंसी बन जाए। अभी जो आरबीआई ने पीछे डिसीजन लिए,
ग्लोबल ट्रेड में शामिल करने का रुपये को।
बिल्कुल अभी आरबीआई ने जो निर्णय लिया ये फॉरेक्स रिजर्व्स को प्रिजर्व करने का कि साहब आप ये वॉस्ट्रो अकाउंट खोल लीजिए वहां जाके और इसकी पेमेंट रशिया वगैरह से आप रुपए में करना शुरू कर दीजिए, तो रुपए को भी ग्लोबल ले जाने का एक कदम उठाया गया।
हम्म।
हालांकि वो अभी दिल्ली दूर है उस मामले में। तो कुल मिला के हम देखें तो dollar का वर्चस्व बना रहेगा जब तक कोई ऑल्टरनेट करेंसी आपके सामने खड़ी नहीं होती, और जब तक dollar का वर्चस्व बना रहेगा ये dollar स्ट्रांग होता जाएगा। हमें इंपोर्ट देखिए, फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर जो स्टॉक मार्केट से पैसा निकाल के ले गए उनको तो हम रोक नहीं सकते, वो तो जब जब उनको प्रॉफिट देखेगा वो निकालेंगे उनको पैसा, जब उनको चार पैसा कमाएंगे वो निकालेंगे।
हम्म। हम्म।
आप जो कर सकते हैं कि आप इंपोर्ट्स जो कर रहे हैं, या तो एक्सपोर्ट बढ़ाइए या इंपोर्ट को घटाइए, ये दो ही आपके पास रास्ते बनते हैं। और मैं एक बात इसमें सिद्धार्थ जोड़ना ये चाहूंगा कि एक शेर मुझे याद आ रहा है, इब्तिदाए इश्क है रोता है क्या, आगे आगे देखिए होता है क्या।
होता है।
मुझे जो फोरकास्ट नजर आ रही है इकोनॉमी की आने वाले छह महीने में और आने वाले एक साल में, मतलब एंड ऑफ 2022 और 2023, जो हालात बन गए हैं इस समय दुनिया भर की हम डेट लें, कर्ज जो लिया हुआ है, दुनिया भर ने कर्ज लिया हुआ है, 305 ट्रिलियन dollar का दुनिया पे कर्ज है और दुनिया की जो जीडीपी है वो 80 ट्रिलियन dollar के आसपास है।
हम्म। हम्म।
तो आप समझ सकते हैं 355% दुनिया की जीडीपी का कर्ज के नीचे ये दुनिया दब चुकी है बुरी तरह से। तो मुझे लग रहा है आने वाले जो छह महीने और फिर उसके बाद एक साल, पहले छह महीने के सोचते हैं तो आप किसी को डराने वराने का हमारा कोई इंटेंशन नहीं है, पर आगे जो सिचुएशन, ये जो रिसेशन और मंदी अगर आएगी, अमेरिका में मंदी आती है, टेक्निकली 1.6% से अमेरिकन इकोनॉमी डिप कर चुकी है, इस, इस जून के आंकड़े आएंगे, और अगर अमेरिका और यूरोप सिद्धार्थ डिप करता है रिसेशन में, तो हम ये कतई नहीं कह सकते हम दुनिया की सबसे तेज बढ़ने वाली अर्थव्यवस्था है, हम तो साहब सात आठ परसेंट पे फिर, फिर भी बढ़ते रहेंगे।
हम्म। हम्म। जी।
उसकी वाइब्रेशंस, उसके साइड इफेक्ट्स आपको बाकायदा महसूस होंगे। और चाइना में दो महीने के लिए शंघाई में लॉकडाउन लगा, और मैं दिल्ली का उदाहरण लूं, सदर बाजार, चांदनी चौक, दरियागंज, करोल बाग में ट्रेडर्स के नींद उड़ गई थी, इतनी सप्लाई। तो आप समझ सकते हैं, ये हम नहीं कह सकते कि दुनिया में कहीं होता रहे, हम तो साहब अपने आप में एक दुनिया है, सारी दुनिया आज ऐसे बनी हुई है, it's a global village.
हाँ।
अगर वहां मंदी आती है तो यहां मंदी आएगी। तो हम लोगों को तो मैं ये सलाह दे रहा हूं, मैं लोगों को सलाह दे रहा हूं, ये आम लोगों के बात की है कि साहब अगर जरूरी नहीं है खर्च मत करिए, पैसे बचा के रखिए, जहां जहां आप एलिमिनेट कर सकते हैं खर्चों को करिए। आप जो सेविंग्स की बात कर रहे थे, कई बार हम इसको सलाह के रूप में भी देते हैं कि लिक्विडिटी इससे कम होती है, पर आम आदमी के सच ये भी है कि पैसा बचा के रखेंगे तो कल को काम आएगा, क्योंकि कुछ पता नहीं कल को जितने भी वर्ल्ड के इकोनॉमिक, इकोनॉमिक फोरकास्ट आ रही हैं वो सभी ये कह रही हैं कि छह महीने से आने वाला डेढ़ साल बहुत ही कठिन रहने वाला है। ऐसे में हम कैसे GST और कैसे इस सबको संभालेंगे, ये बहुत बड़ा सवाल निकल के आने वाला है।
इंटरलॉकिंग की जिसके बात कर रहे थे, कोविड के पहले उसके ओपेक की बड़ी बात हुई थी, ओपेक की सो चर्चा, ओपेक नहीं सॉरी, वो क्या था जो एक कंसोलिडेशन बन रहा था देशों का, जिसमें इंडिया जाएगा कि नहीं जाएगा, इंडिया के हित नहीं थे, इस बारे में बड़ी चीज़ क्लियर नहीं हो रही थी। मुझे अभी उस कंसोलिडेशन का नाम नहीं याद आ रहा है। आखिरी दो मिनट राहुल जी, आ, क्या है, what is the way out sir, is there way out कि अभी और सफरिंग है अपने राह पे?
देखिए, मैं ये कहूंगा कि Narendra modi सरकार की मैं एक चीज देख रहा हूं कि when it comes to political strategy, वो पॉलिटिकल स्ट्रैटेजी के मामले में कॉन्स्टेंटली सबसे दो कदम आगे चलती है और सचमुच लगता है कि there is a plan. मगर when it comes to economic policy, मैं कहीं देख रहा हूं कि एक लॉन्ग टर्म कॉन्क्रीट प्लान, एक इकोनॉमिक फिलॉसफी जो होती है वो नहीं दिख रही है।
क्या है कि कहीं कुछ वांटिंग है और ये बात कोई ना कोई एक वर्ग जो है वो किसी ना किसी एक पशोपेश में है।
हम्म।
कॉर्पोरेट सेक्टर है वो अपनी जेब ढीली नहीं करना चाहता, मिडिल क्लास है वो ट्रैप्ड है, जो गरीब, बहुत बड़ा गरीब वर्ग है उसको कुछ मिल रहा है, मगर एक एस्पिरेशनल देश में जहां आप लोगों को कहते हैं कि चूल्हा मिलने से एस्पिरेशंस मीट हुए हैं, मोबाइल फोन्स 110 मेरे ख्याल से ऐसी कुछ हैंडसेट्स हैं एक करोड़, तो ऐसे देश में क्या अनाज मिल जाना ही एस्पिरेशन है?
हाँ, एक सौ दस, एक सौ दस करोड़ के आसपास।
वो जो एक इकोनॉमिक स्ट्रैटेजी दिखती है जो कि constantly it works towards a direction. आप देख रहे हैं कि पीस मील सॉल्यूशन ज्यादा है कि अभी क्राइसिस हुई तो ये कर दिया, क्राइसिस हुई ये कर दिया, क्राइसिस हुई तो एक पैकेज अनाउंस हो गया 20 लाख करोड़ का।
मिटिगेशन ज़्यादा चल रहा है
मीडिएशन बहुत ज्यादा है, यानी बैंडेड ज्यादा लग रही हैं, लॉन्ग टर्म इलाज नहीं हो रहा।
बजाय इम्यूनिटी बढ़ाने के।
और 80 करोड़ गरीब तो हम एक्नॉलेज कर चुके हैं, आज तक हम एक्नॉलेज नहीं करते थे हमारे देश में कितने गरीब हैं, पर यह गरीब कल्याण योजना से एक एक्नॉलेजमेंट आया कि 80 करोड़ लोग ऐसे हैं जिनको पांच करोड़ पांच किलो
जी।
अनाज की जरूरत है, बिल्कुल।
अनाज चाहिए चाहिए। तो ये क्या बताता है कि अगर ये ना दे तो भूखे मर जाएंगे?
हम्म
क्या ये ये बता रहा है? तो मुझे लग रहा है कि सिचुएशन आगे आने वाली एक बहुत प्लान्ड स्ट्रैटेजी चाहिए सिद्धार्थ।
हम्म।
बिल्कुल मैं इस बात से सहमत हूं, बहुत ही कैलकुलेटेड वे में आपको आगे चलना पड़ेगा क्योंकि बहुत कठिन है डगर पनघट की।
चलिए, रुपया 25 परसेंट टूट चुका है, सरकार ने लोकसभा में बताया दिसंबर 2014 से लेकर अब तक। और जो महंगाई है GST में कई चीज़ों पे लगाई गई है, ज़ीरो से पाँच परसेंट, दस परसेंट जो भी तमाम रेट्स आए हैं, इन सबके बीच में हम ये भी चाहेंगे कि लोगों की चिंताएं सरकार तक पहुँचें, लोगों के जेब में, लोगों की जेब में पैसा हो, उनके पास खर्च करने के साधन हो।